हेलो प्यारे स्टूडेंट, welcome once again. प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करेंगे exercise 7.3 का। ये जो है ना एकदम सिमिलर है आपका जो आपने 7.2 में क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व किया है ना, सेम टू सेम उसी तरीके का क्वेश्चन है। बस वहाँ पर आपने दूसरे रूल से वहाँ पर कॉन्ग्रुएंट प्रूव किया था और यहाँ पर आपको बोला गया है कि आर एच एस जो हमारा रूल है कॉन्ग्रुएंस रूल, उसी से आपको इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। देखो यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, पहले तो वो समझो कि जो हमारा बी ई और सी एफ है वो टू इक्वल एल्टीट्यूड है ट्रायंगल ए बी सी में। यहाँ पर आपको डायग्राम ही दिया है ना, इमेजिन करते रहो। ए बी सी हमारे पास एक ट्रायंगल है, एक हमारा बी से सी तक गया लाइन और एक सी से लेकर के इधर एफ तक आया, ठीक है, ए बी के बीच में। अभी मैं डायग्राम बनाऊंगा, आप चिंता मत करो, बस आप थोड़ा सा इमेजिन कर लो। तो ये दोनों क्या है, एल्टीट्यूड है ट्रायंगल ए बी सी के। अब आपको क्या करना है, R H S congruence rule को यूज़ करना है और ये प्रूव करना है कि जो हमारा ट्रायंगल ए बी सी होगा ना वो एक आइसोस्केल ट्रायंगल होगा। तो एकदम सेम टू सेम वही क्वेश्चन बच्चा, बस वहाँ पर हमने राइट एंगल वाला जो हमारा रूल है यानी कि आर एच एस रूल हमने वहाँ पर यूज़ नहीं किया था, वहाँ पर हमने angle angle side rule use किया था। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा तो जरूर देख लो, दोनों एकदम सिमिलर है। आपको ये भी समझ में आ जाएगा कि एक क्वेश्चन को दो अलग अलग रूल से कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है, क्योंकि दोनों लगभग सेम क्वेश्चन है, बस रूल वहाँ पर दूसरा था और यहाँ पर दूसरा है। तो उस वीडियो का लिंक और बाकी जितने भी मैंने क्वेश्चन का वीडियो बनाया है उन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं और इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है इस रूल से मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर इसका जो डायग्राम बनेगा वो कुछ इस तरीके से बनेगा। देखा आपने जो हमारा एक्सरसाइज फोर सेवन पॉइंट टू का फोर नंबर का था सेम उसी तरीके से बना। मैं आपको समझा देता हूँ ऐसा क्यों बना गया है, क्योंकि हमसे बोला गया है कि ए बी सी एक ट्रायंगल है, हमारा जो बी ई है वो क्या है, एक एल्टीट्यूड है, और सी एफ जो है वो भी एक एल्टीट्यूड है, यहाँ पर एंगल सी से। एल्टीट्यूड का मतलब समझते हो ना, जो एकदम सीधी लाइन जाती है नाइन्टी डिग्री का एंगल बनाते हुए दूसरे साइड में, ठीक है। यहाँ पर अब ध्यान रखना कि ये 90 डिग्री का एंगल बनाता है। साथ ही हमसे एक चीज़ और बोला गया है कि जो बी सी है हमारा, सॉरी बी सी और एफ है, सॉरी सी एफ है और जो बी ई है, ये दोनों क्या आपस में इक्वल है। बोला गया था ना कि B and and C F are equal altitude. देखो शुरू में बोला गया था, इस चीज़ को मेंशन किया गया है कि ये वाली लाइन और ये लाइन आपस में इक्वल है। तो हमको क्या करना है, इस ट्रायंगल को आइसोस्केल प्रूव करना है। तो आइसोस्केल के लिए हम क्या जानते हैं कि ये वाला साइड और ये साइड, यानी कोई भी दो साइड को अपने को आपस में अगर इक्वल प्रूव कर दे कि दो साइड आपस में इक्वल है तो वो ट्रायंगल आइसोस्केल कहलाता है। अब हमको यानी कि ये साइड और ये साइड आइसोस्केल लेना है, यानी इक्वल करना है। तो अगर मैं ये वाला ट्रायंगल लेता हूँ, देखो अगर मैं ए ई बी लेता हूँ और मेरे को बोला गया है कि आपको आर एच एस वाला ही रूल यूज़ करना है, तो मेरा आर यहाँ पर बनेगा, राइट एंगल जो होगा यहाँ पर बनेगा, एच जो है मेरा वो ए बी बन जाएगा। लेकिन अभी तो हमको पता नहीं है ना कि ए बी और ए सी इक्वल है, वही तो अपने को प्रूव करना है। तो ये वाला हाइपोटेन्यूज अपन नहीं ले सकते हैं, इसका मतलब ये ट्रायंगल भी अपन नहीं लेंगे। तो कौन सा ट्रायंगल लें, तो हम लोग लेंगे अब ये वाला ट्रायंगल। अगर मैं ये वाला ट्रायंगल लेता हूँ तो इसमें आप देखोगे कि ये राइट एंगल यहाँ पर बना, ठीक है। जैसे अगर मान लो मैं सी एफ बी वाला जो हमारा ट्रायंगल इसको ले लूँ और इधर से हमारे पास जो सी ई बी वाला जो ट्रायंगल इसको ले लेता हूँ, तो यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन गया। हाइपोटेन्यूज का काम कौन सा करेगा, ये वाला साइड हाइपोटेन्यूज का काम करेगा, राइट एंगल के जस्ट अपोजिट साइड में हमारा हाइपोटेन्यूज होता है।
तो ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। और ये तो अपने को पता ही है कि दोनों वाले, इधर वाले ट्रायंगल के लिए भी और इधर वाले ट्रायंगल के लिए भी दोनों में ये कॉमन आ रहा है, तो ये तो दोनों के लिए इक्वल हो ही जाएगा, चाहे क्वेश्चन में बोला गया हो या ना बोला गया हो। तो राइट एंगल दोनों में है, हाइपोटेन्यूज दोनों में है। उसके बाद हम लोग इसका एक तो साइड जो है वो इक्वल ले लेंगे। तो साइड कौन सा इक्वल लेंगे, ये देखो ये जो सी एफ और ये जो हमारी बी ई है, ये हमको क्वेश्चन नहीं बोल दिया गया है इक्वल है। तो अगर अपन ये वाला ट्रायंगल लेते हैं और इधर से ये वाला ट्रायंगल, तो हमारा ये क्या होगा, कॉन्ग्रुएंस ईजिली प्रूफ हो जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर नाम लिख लो कि इन ट्रायंगल, अब इस वाले ट्रायंगल का कुछ भी नाम दे दो, जैसे मैं एफ बी सी कर देता हूँ, ट्रायंगल एफ बी सी में, और इधर से अब मैंने इधर एफ से नाम स्टार्ट किया तो इधर से मेरे को ई से देना पड़ेगा, एंड ट्रायंगल ई सी बी, ठीक है, ये वाला ई सी बी, ये दोनों ट्रायंगल में अपन ले रहे हैं। तो सबसे पहले राइट एंगल बता देंगे कि ये हमारा राइट एंगल है, तो यहाँ पर लिखो आप एंगल बी एफ सी, ये वाला जो एंगल है बी एफ सी जो है वो इक्वल है सी ई बी के, एंगल सी ई बी के। दोनों इक्वल क्यों हैं, क्योंकि दोनों हमारे 90 डिग्री हैं। यहाँ पर लिख दो आप ईच 90 डिग्री शॉर्टकट में हमारा राइट एंगल हो गया। उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो मेरा राइट एंगल है उसके जस्ट अपोजिट साइड में हमारा हाइपोटेन्यूज होता है, तो ये जो हमारी बी सी है ये इस वाले ट्रायंगल के लिए भी है। जैसे कि हमारा अगर मैं ये वाला ट्रायंगल लूँ एफ बी सी ले लूँ तो इसमें ये बी सी बन जाएगा, और अगर मैं इधर वाला ट्रायंगल ले लूँ ई सी बी में तो ये मेरा सी बी बन जाएगा, लेकिन दोनों में तो ये सेम है। तो यहाँ पर आप लिखो कि इस ट्रायंगल का बी सी जो है वो सामने वाले ट्रायंगल के सी बी के बराबर है, क्योंकि दोनों जो हमारे साइड हैं, ये वाला साइड ये दोनों के लिए कॉमन है। तो यहाँ पर आप लिख दो कॉमन, ठीक। तो हमारा क्या हो गया, एक राइट एंगल हो गया, एक हाइपोटेन्यूज हो गया। उसके बाद आप देखो ये जो मेरा ट्रायंगल है यहाँ पर, इसमें राइट एंगल हो गया, हाइपोटेन्यूज हो गया, और ये जो हमारी साइड है सी एफ, ठीक है, ये अपने को क्वेश्चन नहीं बोला गया है कि ये आपस में ये इक्वल है इस वाले बी ई के, तो सी एफ और बी ई आपस में इक्वल हैं। तो हम लोग अगर इधर वाले ट्रायंगल का नाम देंगे पहले, तो इसके लिए हमारा सी एफ आ रहा है। देखो एफ बी सी में हमारे पास जो साइड आ रहा है वो कौन सा आ रहा है, सी एफ आ रहा है। तो पहले आप इधर सी एफ लिखोगे इसके नीचे, क्योंकि पहले अपन ने इसके एंगल्स का नाम लिखना शुरू किया है। तो यहाँ पर आप लिख दो कि जो हमारा सी एफ है वो इक्वल है हमारे उधर वाले एंगल के साइड के बी ई के, ठीक है, यानी ये हमारा सी एफ और इधर का ये बी ई, ये दोनों आपस में इक्वल हो गए। और ये अपने को कैसे पता चला, तो ये अपने को क्वेश्चन में ही दिया गया, गिवन है। तो बस इस तरीके से हमारा जो ट्रायंगल एफ बी सी था वो क्या हुआ, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गया ट्रायंगल ई सी बी के। और ये हमारा कॉन्ग्रुएंट किस रूल से प्रूफ हुआ है, तो R H S congruent criterion, जो भी लिखना चाहो आप लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी हमारा काम कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी हमको क्या करना है कि ये वाला साइड और ये वाले साइड को भी आपस में इक्वल प्रूफ करना है। तो देखो अब कैसे होगा, हमारा ये कंप्लीट ट्रायंगल था यहाँ से यहाँ तक, तो अब हमने क्या किया है, ये कंप्लीट ट्रायंगल और इधर वाला ये जो कंप्लीट ट्रायंगल है, इन दोनों का आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया है, है ना। इसका ये वाला साइड के सामने का जो एंगल होगा और इधर वाले जो साइड के सामने इधर जो एंगल बनेगा, ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, क्योंकि दो ट्रायंगल आपस में हमारे कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो गए हैं, तो इसके जो करस्पॉन्डिंग पार्ट्स होंगे वो भी आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ पर एंगल बी और एंगल सी आपस में क्या होगा, इक्वल होगा। अब इसको मैं इक्वल क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हम क्या जानते हैं, हमने एक रूल पढ़ा है इस चैप्टर, इस एक्सरसाइज में स्टार्टिंग में, कि हमारा जो इक्वल एंगल होता है उसके अपोजिट साइड्स जो होते हैं ना वो भी आपस में इक्वल होते हैं। जैसे अगर हमारे अपोजिट साइड इक्वल हैं तो वो जो साइड्स के अपोजिट में, यानी कि यहाँ पर जो साइड के अपोजिट में ये वाला एंगल बनेगा और ये वाला एंगल बनेगा, ये भी क्या होगा, इक्वल होगा। तो दोनों तरीके से आप इसको बोल सकते हो कि जो हमारे अपोजिट साइड होंगे इक्वल एंगल्स के वो भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो बस यहाँ पर हमारा ये वाला साइड और ये वाला साइड क्या होगा, इक्वल प्रूफ हो जाएगा। तो इसमें आप ऐसे लिख दो पहले तो कि जो हमारा एंगल बन रहा है एफ बी सी, यहाँ पर लिखो आप एंगल एफ बी सी जो बना है वो इक्वल है ई सी बी के, ठीक है, एफ बी सी और इधर ई सी बी नाम दे देते हैं, एंगल ई सी बी के। और क्यों इक्वल है, क्योंकि हमारा ये करस्पॉन्डिंग पार्ट है, तो सी पी सी टी आप यहाँ पर लिख दो, ठीक है। अब दोनों आपस में इक्वल हो गए, इसलिए सो हमारा जो ए बी होगा वो इक्वल होगा ए सी के, क्योंकि ये दोनों क्या है, हमारे अपोजिट साइड के एंगल्स हैं। यहाँ पर आप इस चीज़ को भी मेंशन कर दो कि sides, sides opposite of equal angles are equal, shortcut में एकदम कि जो साइड होते हैं अपोजिट साइड में इक्वल एंगल्स के वो भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो ये दोनों इक्वल हैं, इसके अपोजिट में हमारा ए बी था, है ना, सॉरी इसके अपोजिट में हमारा ए सी था और इसके अपोजिट में हमारा ए बी था, इसलिए ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। और ए बी और ए सी अगर इक्वल हैं तो फाइनली, या फिर हेंस करके आप जो भी लिखना चाहो लिख सकते हो, हेंस करके लिख दो, ज़्यादा अच्छा वही रहेगा। Hence A B C is a isosceles triangle, ये जो हमारा होगा एक आइसोस्केल्स ट्रायंगल होगा। इस तरीके से आपको यहाँ पर कंप्लीट इसको करना है। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कुछ डाउट है इसमें आपको तो आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, यहाँ पर जो आगे क्वेश्चन हैं उनको मैं आपको इसी तरीके से एकदम सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.